चैप्टर का नाम है Biodiversity and its Conservation. सबसे पहले हम देखने वाले हैं Biodiversity जो टर्म थी वो किसने पॉपुलराइज की थी, एडवर्ड विल्सन ने की थी, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। अब ये बातें एनसीईआरटी में लिखी हुई हैं कि बीटल्स की कितनी स्पीशी 3 लाख, फिश की कितनी 28,000, एंट्स की कितनी 20,000 और ऑर्किड्स की कितनी अब 20,000 स्पीशी। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं, देखो Biodiversity को वैसे तो बहुत सारे लेवल्स पर पढ़ा जा सकता है, पर अपनी एनसीईआरटी में तीन लेवल दिए हुए हैं, genetic level, species level and ecological level. Genetic level पे अपने को तीन चीजें पढ़नी है, एक राउवोल्फिया वोमिटोरिया, एक अपने को राइस पढ़ना है, एक अपने को मैंगो पढ़ना है। देखो जो राउवोल्फिया वोमिटोरिया प्लांट है वो एक केमिकल को सिक्रेट करता है जिसका नाम क्या है, रेजर पाइन है। अब रेजर पाइन के बारे में बताया गया है कि हिमालय की अलग-अलग जगह पे रेजर पाइन की जो पोटेंसी है या कंसंट्रेशन है वो अलग-अलग पाई जाती है। नेक्स्ट राइस के बारे में बताया गया है कि भारत देश में राइस की कितनी स्ट्रेन पाई जाती है, 50,000 स्ट्रेन पाई जाती है। नेक्स्ट मैंगो के बारे में बताया गया है कि भारत देश के अंदर मैंगो की कितनी वैरायटीज पाई जाती हैं, 1000 वैरायटीज पाई जाती हैं। नेक्स्ट स्पीशीज डाइवर्सिटी में देखें तो इसमें क्या लिखा गया है कि वेस्टर्न घाट के अंदर ईस्टर्न घाट के कंपैरिजन में एम्फीबियंस की ज्यादा स्पीशी डाइवर्सिटी पाई जाती है। नेक्स्ट हम इकोलॉजिकल लेवल पे देखें तो इसमें सिंपल सी बात बताई गई है कि इंडिया जैसी कंट्री है ना, जहां पे सर्दी भी होती है, बारिश वाला क्षेत्र भी है, मतलब है ना मेघालय मणिपुर साइड चले जाओगे ना, तेरा चेरापूंजी चले जाओगे, गर्मी वाला भी है, राजस्थान है, केरल में अलग टेम्परेचर है, है ना, मतलब क्या है पहाड़ भी है हिमाचल में, अलग अलग क्या है एरिया है, अलग अलग टेम्परेचर है, कंडीशन है, तो बहुत ज्यादा वहां पे क्या है Biodiversity अपने को देखने को मिलती है। जैसे नॉर्वे जैसी कंट्री है वहां पे इतने चेंजेस नहीं पाए जाते, तो वहां पे Biodiversity भी कम होती है। नेक्स्ट हम टोटल स्पीशीज की बात करने वाले हैं तो अकॉर्डिंग टू IUCN इसके अनुसार कितनी है, 1.5 मिलियन टोटल स्पीशी है, और रॉबर्ट मे के अनुसार कितनी है, 7 मिलियन है। रॉबर्ट मे ने क्या बोला है कि भाई है तो 7 मिलियन बट हम डिस्कवर सिर्फ इतनी कर पाए हैं। अब आप लोग IUCN की फुल फॉर्म क्या होती है, तो IUCN की फुल फॉर्म क्या होती है, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. अब नेक्स्ट हम बात करें, देखो टोटल जितनी भी स्पीशी है ना उसमें से 70% कौन है, एनिमल्स हैं, और टोटल एनिमल्स की बात करें तो उसमें से 70% कौन है, इंसेक्ट्स हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करने वाले हैं, ये अपने एनसीईआरटी के दिए हुए हैं, ये अपने एनसीईआरटी के दिए हुए हैं, ये इनवर्टिब्रेट्स के बारे में है, इनवर्टिब्रेट्स के बारे में है ना। अब इसकी ट्रिक तो मैंने ऑलरेडी बताई हुई है, I am crustacean, ठीक है, आई यानी इंसेक्ट आ गया, एम यानी मोलस्क आ गया ना, I am, और ये क्रस्टेशियन आ गया, और यहाँ पे तो अदर एनिमल ग्रुप आ जाएंगे। और इसकी मैंने क्या ट्रिक बताई है, देखो हम एनिमल किंगडम जब चैप्टर पढ़ते हैं तो सबसे पहले है ना फ्लो कैसे अपना, सबसे पहले हम फिश के बारे में पढ़ते हैं, कॉन्ड्रिक्थीज, ओस्ट्रिक्थीज, फिर हम क्या पढ़ते हैं, एम्फीबिया पढ़ते हैं, फिर हम क्या पढ़ते हैं, रेप्टाइल पढ़ते हैं, फिर हम बर्ड्स के बारे में पढ़ते हैं, फिर लास्ट में हम मैमल्स के बारे में पढ़ते हैं। तो यही फ्लो पकड़ना है। देखो एफ फोर ये फिश आ गया, फिर एम्फीबियन आ गया, ठीक है, फिर कौन आ गया, रेप्टाइल आ गया, फिर कौन आ गया, बर्ड्स आ गए, फिर कौन आ गया, मैमल्स आ गया। तो ये ऑटोमेटिक अपना याद हो गया।
ठीक है, और इसकी मैं क्या ट्रिक बताता हूं, एक तो फैन बताता हूं, एक तो क्या बताता हूं फैन, है ना, ये एफ यानी फंजाई हो जाएगा, एन यानी ये एंजियोस्पर्म हो जाएगा। ठीक है, और इधर देखो जो लाइकन होता है, जो लाइकन होता है वो किससे मिलकर बना होता है, एल्गी और फंजाई से। तो फंजाई तो यहां आ गया, तो इसके साथ कौन होना चाहिए, एल्गी होना चाहिए। और मोस क्या होते हैं, ब्रायोफाइट होते हैं। फर्न्स क्या होते हैं, टेरिडोफाइट होते हैं। तो नाम से ही पता लग रहा है ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट तो भाई भाई हैं, तो इनको साथ में आपको रखना ही चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट हम इंडिया की बात करने वाले हैं कि भारत देश में क्या क्या पाया जाता है। तो भारत देश की जो पूरी दुनिया की अगर एरिया की परसेंटेज लगाएं तो 2.4% है, जबकि स्पीशी की परसेंटेज लगाएं तो भारत देश की कितनी परसेंटेज है, 8.1% है। और एनिमल्स की स्पीशी कितनी है भारत देश में, 90,000 है, और प्लांट्स की लगभग इससे हाफ लिखी हुई है एनसीईआरटी में, कितनी, 45,000 है। और राइस की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कितनी है, 50,000 है, और मैंगो की कितनी है, 1,000 वैरायटी है, है ना। इसीलिए देखो अब भारत देश में इतनी ज्यादा Biodiversity पाई जा रही है, इसीलिए भारत को किसमें 12 जो मेगा डाइवर्सिटी कंट्री है। देखो मेगा मतलब क्या होता है, ये क्या हो गया, मेगा मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा, है ना। डाइवर्सिटी मतलब डाइवर्सिटी मतलब ऐसी कंट्री जिसमें Biodiversity बहुत ज्यादा होती है, तो उसमें भारत देश को शामिल किया गया है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं पैटर्न्स ऑफ Biodiversity. इसमें दो चीजें अपने को पढ़नी है, latitudinal gradients and species area relationship. Latitudinal gradient में क्या है, देखो इसमें सिंपल सी बातें बताई गई है, घूम फिर के वही बातें आएंगी। देखो जो ये होता है, मान लो ये अपनी अर्थ है, अब ये क्या हो जाएंगे, पोल हो जाएंगे, ये पोल हो जाएंगे और बीच में कहीं इक्वेटर आएगी। तो इसमें बात क्या की गई है कि इक्वेटर के ऊपर अच्छी धूप आएगी, अच्छी सनलाइट आएगी, तो यहाँ पे Biodiversity भी ज्यादा होती है, प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होती है, स्टेबिलिटी भी ज्यादा होती है। और जैसे जैसे आप इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, पोल्स की तरफ मूव करेंगे, तो क्या है, Biodiversity घटती आ जाएगी, कम होती आ जाएगी। तो वही बातें बताई गई हैं कि इक्वेटर पे क्या है, ज्यादा Biodiversity होती है, पोल्स पे कम होती है। ठीक है, अब इक्वेटर पे जो फॉरेस्ट होते हैं वो कौन से होते हैं, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होते हैं। तो जाहिर सी बात है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में क्या पाई जाएगी, है ना, टेम्परेट के कंपैरिजन में ज्यादा Biodiversity पाई जाएगी। ठीक है, और इसके घूम फिर के वही बातें आएंगी कि ट्रॉपिकल में Biodiversity ज्यादा है तो स्टेबिलिटी ज्यादा है, है ना, ईयर टू ईयर वेरिएशन यहाँ पे कम पाई जाएंगी, है ना, डिस्टर्बेंस यहाँ पे कम पाई जाएगी, यहाँ पे स्पीशीज को बनने के लिए टाइम अच्छा मिला है, स्टेबिलिटी है, यहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं है। तो वही सारी बातें यहाँ पे घुमा फिरा के बार बार लिखी गई हैं। नेक्स्ट हम ये देखने वाले हैं क्या स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप। इसमें क्या है, सबसे पहले अपने को साइंटिस्ट का नाम याद रखना है, अलेक्जेंडर वोन हम्बोल्ट ने दिया था और ये वाला ग्राफ दिया था। अब इस वाले ग्राफ पे देखो, ये है स्पीशी रिचनेस, ये है एरिया। याद आपको क्या रखना है कि ये ग्राफ कैसा है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है। और ये जेड क्या होती है, यहाँ पे जेड अपनी स्लोप होती है। और स्लोप की बात करें अगर तो ये नॉर्मल एरिया की पूछी जाए, है ना, ठीक ठाक एरिया की पूछी जाए तो स्लोप की ये वैल्यू रहती है। बट एनसीईआरटी में लिखा अगर बहुत बड़ा एरिया ले लिया जाए, बहुत बड़ा एरिया जैसे पूरा कॉन्टिनेंट की हम बात करें ना, एंटायर कॉन्टिनेंट, तो जेड की वैल्यू भी क्या है, ज्यादा हो जाती है, मच स्टीपर यानी ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट ये फ्रूगीवोर वर्ड, यहाँ पे ये लिखा जाए ना, फ्रूगीवोर वर्ड में जेड की वैल्यू कितनी होती है, ये एनसीईआरटी में लिखा हुआ है 1.15 है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंस ऑफ स्पीशी डाइवर्सिटी। वही बात है कि ज्यादा स्पीशी होंगी, ज्यादा Biodiversity होगी तो उस एरिया में क्या है, स्टेबिलिटी भी ज्यादा होगी। अब स्टेबिलिटी क्या है, वही बातें मैंने बोली थी ना घुमा फिरा के कि है ना ईयर टू ईयर वेरिएशन कम आएंगी, डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस कोई आएगी तो उसको झेलने के काबिल होगी, है ना, कोई बाहर से स्पीशी आ जाती है, एलियन स्पीशी आ जाती है तो उसको झेलने के काबिल होगी, है ना, स्टेबिलिटी घूम फिर के वहीं आके टिक रही है। डेविड टिलमैन ने भी कुछ ऐसी ही बात बोली है ना कि जिस एरिया में ज्यादा स्पीशीज होंगी मतलब ज्यादा Biodiversity होगी, उसमें क्या है ईयर टू ईयर वेरिएशन कम आएंगी और वहां की प्रोडक्टिविटी ज्यादा होगी। तो मैंने बोला था ना वही घूम फिर के बातें आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट है रिवेट पॉपर हाइपोथेसिस, किसने दिया था? सबसे पहले साइंटिस्ट का नाम ध्यान रखेंगे, पॉल एर्लिक ने। देखो उन्होंने क्या बोला था कि ये पूरा एरोप्लेन जो है ना, ये पूरा एरोप्लेन जो है ये एक इकोसिस्टम है, और जो इकोसिस्टम देखो इसमें ये पेंच लगे हुए ना, एरोप्लेन में पेंच लगे हुए हैं, इन पेंचों से तो जुड़ा हुआ है, ये पूरा पेंचों से जुड़ा हुआ है। तो जो पेंच लगे हुए हैं ये क्या है, ये क्या है, उसकी स्पीशी है पूरे इकोसिस्टम की। और देखो सबसे जरूरी पेंच अगर इसमें पूछ लिया जाए तो कौन से हैं, जो पेंच पंखों पे लगे हुए हैं, जो राइवेट्स पंखों पे विंग्स पे लगे हुए हैं वो सबसे जरूरी है, यानी राइवेट्स ऑन विंग्स क्या हो जाएंगी, इंपॉर्टेंट स्पीशी हो जाएगी। अब मान लो इस जहाज में से एक सवारी उतरी और एक राइवेट यानी एक पेंच को उतार के ले गई, दूसरी सवारी उतरी एक पेंच को ले गई, तीसरी सवारी उतरी एक पेंच को ले गई। हाँ, तो जैसे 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 इसके पेंच गुम होते जाएंगे यानी इसकी स्पीशी खत्म होती जाएंगी, धीरे धीरे एरोप्लेन यानी इकोसिस्टम भी खत्म हो जाएगा। और क्या याद रखना है कि जो, जो राइवेट विंग्स पे है यानी इंपॉर्टेंट स्पीशी है उसका ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, है ना, इकोसिस्टम में। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कॉज ऑफ Biodiversity लॉस। तो Biodiversity के है ना कितने कॉज दिए हुए हैं, चार कॉज दिए हुए हैं कि ऐसे क्या रीजन है जिसकी वजह से Biodiversity का लॉस हो रहा है। तो पहला है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, दूसरा है ओवर एक्सप्लोइटेशन, तीसरा है एलियन स्पीशी इन्वेजन और फोर्थ है को एक्सटिंक्शन। अब इसमें से आपसे चारों में से पूछ लिया जाए कि मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज कौन सा है, Neet में पहले पूछा भी गया है, habitat loss and fragmentation most important cause है। तो हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज है, ठीक है। और इसका क्या दिया हुआ है एनसीईआरटी में, कैसे दिया हुआ है कि जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है ना वो पहले कितने होते थे, मोर देन 14% होते थे, पर हम जंगलों को काटते जा रहे हैं तो वो 6% रह गए हैं। और क्या बोला गया है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट है ना, जो अमेज़न के जंगल है उनको लंग्स ऑफ द प्लानिट बोला गया है। क्यों बोला गया है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा ऑक्सीजन हमें देते हैं, ठीक है। और क्या बोला गया है, अमेज़न रेन फॉरेस्ट को काटा जा रहा है, किस लिए काटा जा रहा है, सोयाबीन की खेती के लिए और गाय भैंस को चराने के लिए काटा जा रहा है। नेक्स्ट हम ओवर एक्सप्लोइटेशन की बात करें। ओवर एक्सप्लोइटेशन मतलब है ना कि जितना हमने को शिकार करना चाहिए था हमने लालच में आके उससे ज्यादा कर दिया, मतलब जब जरूरत लालच में बदल जाए उसको बोलते हैं ओवर एक्सप्लोइटेशन। और इसकी वजह से क्या एक्सटिंक्ट हो गया है, एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, Steller sea cow and passenger pigeon इसकी वजह से एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट हम एलियन स्पीशी इन्वेजन की बात करने वाले हैं। एलियन स्पीशी, देखो एलियन मतलब कोई स्पीशी बाहर से आ गई है ना, मान लो मेरे गांव का तालाब था है ना, मेरे गांव के तालाब में मान लो ए ए ए नाम की मछली रहती थी, अब मैं कहीं बाहर से अफ्रीका गया और बी नाम की मछली ले आया, बी नाम की मछली सुपीरियर थी, उसने ए नाम की मछलियों को है ना बर्बाद कर दिया। तो यही यहाँ पे कहानी है। तो इसमें करना क्या है, देखो देखो नाइल पर्च ने किसको एक्सटिंक्ट कर दिया था? 200 स्पीशी ऑफ किकलेड फिश को एक्सटिंक्ट कर दिया था। अफ्रीकन कैटफिश ने अपनी इंडिजिनस कैटफिश को क्या कर दिया था? एक्सटिंक्ट कर दिया था, है ना। एलियन स्पीशी है ये, ठीक है। और ये है जैसे कि कैरेट ग्रास है, आपको पता ही है कैरेट ग्रास, कांग्रेस ग्रास बोलते हैं, पार्थेनियम, लेंटाना, वाटर हायासिंथ, ये सब क्या है? नेटिव स्पीशी। किसी भी एरिया में अगर ये आ जाए तो वहां की नेटिव स्पीशी को उड़ा के खुद ही खुद फैल जाते हैं। को एक्सटिंक्शन मतलब तू गया तो मैं भी गया, है ना, मतलब एक, है ना, गहरा प्यार का संबंध है यहाँ पे, है ना, काफी दिलनुमा बातें की गई है। ये वैसे वहां पे आता है अपना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट में, वहां पे पता चलेगा। फिश ओब्लिगेटरी पैरासाइट मतलब कोई पैरासाइट था जो, है ना, कोई पैरासाइट अगर था, अरे यार कलर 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 कलर, ठीक है, मान लो कोई पैरासाइट था वो ए नाम की फिश पे ही रह सकता था। अब ए नाम की फिश जब उड़ जाएगी तो जाहिर सी बात है उस पैरासाइट को भी उड़ना पड़ेगा ना। ओब्लिगेटरी मतलब मैं तेरे बिना नहीं रह सकता या रह सकती भी हो सकता है, ठीक है। अब देखो ये जो है ना, ये दिए हुए हैं, इनको याद करने की खास आपको जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी में लिखे गए हैं पर मैं बोल रहा हूं इनको याद करने की खास आपको जरूरत नहीं है। अब यहां से ध्यान आपको बस ये रखना है, सिक्स्थ एक्सटिंक्शन जारी है, मतलब पांच मास एक्सटिंक्शन हो चुके हैं, जैसे डायनासोर नहीं एकदम खत्म हो गए थे वो वाला एक्सटिंक्शन, तो अभी सिक्स्थ वाला जारी है। और सिक्स्थ वाले में खास बात क्या है कि ह्यूमन की एक्टिविटीज इतनी बढ़ चुकी है कि सिक्स्थ वाला बहुत ज्यादा स्पीड से आ रहा है। मतलब क्या बोला गया है एनसीईआरटी में कि अगले सौ सालों में हम अपनी आधी स्पीशी क्या है गवा देंगे, खत्म कर देंगे। और ये स्पीशी एक्सटिंक्ट हो चुकी है, जैसे कि डोडो कहां से एक्सटिंक्ट हुई? मॉरिशस, डोडो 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 डोडो। क्वागा कहां से? अफ्रीका से। थाइलासिन कहां से? ऑस्ट्रेलिया से। स्टीलर सीका कहां से? रशिया से। और स्पष्ट सब स्पीशी ऑफ टाइगर का ये है, इनकी जगह नहीं दी हुई, इनका नाम दिया हुआ है बाली, जावन, कैस्पियन, ये सब स्पीशी है टाइगर की, ये भी एक्सटिंक्ट हो चुकी है। अब हम बात करने वाले हैं why do we conserve biodiversity, मतलब हमें Biodiversity को आखिर क्यों कंजर्व करना चाहिए। जाहिर सी बात है हमें उनसे बहुत फायदा हो रहा है, इसीलिए हमें क्या है कंजर्व करना चाहिए। तो फायदा किस तरीके से हो रहा है, नैरो तरीके से भी, ब्रॉड तरीके से भी, एथिकल तरीके से भी। अब नैरो तरीके में तो वही आ जाएगा, पेड़ पौधों से हमें खाना मिलता है, लकड़ियां मिलती हैं, फाइबर मिलते हैं, डाइज मिलती हैं, दवाइयां मिलती हैं, ड्रग्स मिलती हैं, वो सब आ जाएगा। और नैरो में क्या आएगा, बायो प्रोस्पेक्टिंग आएगा। बायो प्रोस्पेक्टिंग वही होता है ना, मैंने बार बार एग्जाम्पल बताता हूँ। मान लो साउथ अफ्रीका में ये प्लांट है, है ना, ये प्लांट है अजीब सा, साउथ अफ्रीका में है, और इसमें क्या प्रॉपर्टी है, ये कैंसर को ठीक कर सकता है। अब साउथ अफ्रीका है ना, अफ्रीका ही ले लो, अफ्रीका के जंगलों में है, तो अफ्रीका के जंगलों में ये प्लांट है, इसमें कैंसर को ठीक करने की प्रॉपर्टी है, बट वहां के लोग पढ़े लिखे नहीं है तो इनको इसकी पावर नहीं पता। तो इसी में यही बोला गया कि भाई जो यूजफुल है ह्यूमंस के लिए, है ना, उसका अच्छे तरीके से यूज लिया जाए साइंस का यूज करके, ठीक है। इस खिचड़ी को मिटा लेते हैं, बहुत ही गंदा लग रहा है ये प्लांट तो, ठीक है। अब देखो ब्रॉड में क्या आएगा, ब्रॉड की मैं ट्रिक बताता हूँ। पी टू, पी टू यानी P for pollination, P for photosynthesis, ये मैं बताता हूँ। और, और ये अमेज़न रेन फॉरेस्ट को हमने बोला था ना लंग्स ऑफ द प्लानेट, क्यों बोला था? क्योंकि टोटल, टोटल ऑक्सीजन की twenty percent oxygen Amazon rain forest से आती है। नेक्स्ट इथिकल में क्या आ जाएगा, इथिकल में ये नहीं आएगा, यहाँ पे ये गलत लिखा हुआ है। इथिकल में आएगा फॉर एग्जाम्पल आप हो, है ना, आपकी कोई है या आपका कोई है और आप प्लानिंग कर रहे हो फोन पे रात को बात करते हुए कि यार पोल्यूशन बहुत हो रहा है, तो हमें क्या है, है ना, नेचर, पेड़ पौधों को बहुत काटा जा रहा है, तो हमें पेड़ पौधों को, नेचर को बचाना चाहिए, हमारे आने वाले जो बच्चे हैं है ना, वो क्या करेंगे फिर आप आने वाली पीढ़ी की अपने को टेंशन हो रही है ना, प्यार भी हो रहा है, टेंशन भी हो रही है। <laughs> ठीक है, तो ज़रूर किया करो ये वाली टेंशन जब रात को आप बतियाते हो किसी से, ठीक है। तो नेक्स्ट है how do we conserve biodiversity. हमने ये तो देख लिया कि Biodiversity है, अपने को इतना सारा फायदा हो रहा है, तो मतलब क्या है, सीधा सीधा भाई बचाना तो चाहिए। बचाना कैसे चाहिए, इन सिटू या एक्स सिटू तरीके अपने पास होते हैं। इन सिटू यानी ऑन साइड, मतलब है ना शेर जंगल में है और मैं जंगल में गया, मैंने वहीं पे चार दीवारी कर दिया, तार लगा दिया उसके अराउंड। एक्स सिटू यानी ऑफ साइड, ऑफ साइड यानी मैं जंगल में गया है ना, गाड़ी लेके गया और गाड़ी में शेर को बिठा लाया अपने साथ साइड वाली सीट पे, और मैंने आके दिल्ली के चिड़ियाघर में उसको छोड़ दिया कि भाई तेरे को प्रोटेक्ट यहाँ पे करता हूँ, वहां तेरे को खतरा था। तो इन सिटू में क्या क्या आएंगे अपने पास, हॉटस्पॉट्स आएंगे, बायोस्फीयर रिजर्व आएंगे, नेशनल पार्क आएंगे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आएंगी, सेक्रेड ग्रुप्स आएंगे। अब यहाँ पे इनके नंबर आपको हर हाल में याद होने चाहिए। ये इंडिया की बात की गई है, भारत देश में कितने हॉटस्पॉट, तीन है, बायोस्फीयर रिजर्व कितने हैं, फोर्टीन है, एंड नेशनल पार्क नाइनटी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कितनी है, फोर फोर एट है, ठीक है। अब सेक्रेड ग्रूव्स के बारे में मैं आगे बताऊंगा क्या होते हैं, टेंशन मत लीजिए। देखो हॉटस्पॉट की बात की गई कि हॉटस्पॉट इतने जरूरी क्यों होते हैं। देखो पूरी दुनिया की बात की गई है कि हॉटस्पॉट पच्चीस होते थे, ट्वेंटी फाइव होते थे, अब बढ़ के कितने थर्टी फोर हो चुके हैं। इंडिया की बात करें तो इंडिया में हॉटस्पॉट तीन है, कौन से कौन से तीन है, Indo Burma, Himalaya and Western Ghat and Sri Lanka. अब हॉटस्पॉट की खास बात क्या होती है, यहाँ पे स्पीशी रिचनेस मतलब बहुत ज्यादा Biodiversity पाई जाती है और high degree of endemism. Endemism का मतलब है फॉर एग्जाम्पल राहुल जो है वो कानपुर में ही पाया जाता है, या प्रियंका जो है वो भोपाल में ही पाई जाती है, ये होती है एंडेमिज्म, ठीक है। अब हॉटस्पॉट की खास बात क्या है, जो एरिया कवरेज है ना, ये सिर्फ टू परसेंट एरिया लेते हैं, ये सिर्फ दुनिया का दो परसेंट एरिया लेते हैं, बट स्पीशी रिचनेस इनकी बहुत ज्यादा है। तो क्या बोला गया है, अगर हॉटस्पॉट को अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए तो जो ऑनगोइंग मास एक्सटिंक्शन है उसको ये थर्टी परसेंट तक रोक सकते हैं। ये कुछ नेशनल पार्क कहाँ पे है ये याद रख लेना, है ना, जैसे ये कई बार पूछ ले जाते हैं यार इंपॉर्टेंट वाले, इसलिए मैंने लिखे हैं। जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है, असम में है, और किस लिए फेमस है ये, राइनोसोरस के लिए। जिम कॉर्बेट उत्तराखंड में है, टाइगर के लिए फेमस है। गिर नेशनल पार्क गुजरात में है, लोयन के लिए फेमस है। सेक्रेड ग्रूव्स की बात करें है ना, ये क्या है, एक तरीके से ऐसे बोला जाता है, मान लो मान लो ये गांव है, ये गांव है और ये गांव जंगल के अंदर है, ये गांव पूरा जंगल के अंदर है और जंगल के अंदर कुछ भी हो सकता है, मंदिर हो सकता है, मस्जिद, गुरुद्वारा, है ना, या चर्च, कुछ भी हो सकता है। अब वहां के लोकल लोग मान रहे हैं कि ये जो जंगल है ना, ये भगवान से जुड़ा हुआ है, ये नेचर भगवान से जुड़ा हुआ है, अगर हम जंगल काटेंगे तो क्या है, भगवान हमसे, है ना, भगवान अल्लाह ईश्वर हमसे नाराज हो जाएंगे। तो इस तरीके से क्या है, फिर उन जंगलों को लोग नहीं काटते हैं। तो ये कहाँ कहाँ पे है, Khasi and Jaintia hills in Meghalaya, Aravalli hills of Rajasthan, Western Ghat of Karnataka and Maharashtra, Surguja, Chanda and Bastar of Madhya Pradesh, forest of Meghalaya. Ex situ conservation की बात करें तो इसमें क्या क्या आएगा, जूलॉजिकल पार्क आएंगे, बोटेनिकल गार्डन आएंगे, wild life safari park, seed bank, cryo preservation technique इसमें आएगी। ठीक है, अब Biodiversity Conservation के बारे में ये दो चीजें आपको जरूर जरूर याद रखनी है क्योंकि एनसीईआरटी में साफ साफ लिखी गई हैं। अर्थ समिट कब हुआ था? 1992 में, वर्ल्ड समिट 2002 में। और क्या है ये कहाँ पे हुआ था? अर्थ समिट कब हुआ था? रियो डी जेनेरियो में, है ना। कहाँ? ब्राजील में। रियो कहाँ पे है? ब्राजील में है, सबको पता होना चाहिए। जोहान्सबर्ग कहाँ पे है? साउथ अफ्रीका में। तो ये जोहान्सबर्ग में हुआ था। ठीक है, तो इस तरीके से हमने ये चैप्टर बड़ा ही प्यार से खत्म किया। Thank you, धन्यवाद।